रातों रात कमर दर्व से चुटकारा पाना जाते हैं, अपना पाचन तंतर सही करना चाहते हैं, तो अपनाएं इस घ्रेलू नुस्खे को, नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आप सभी का स्वागत है, दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसी चीज के बारे में ब जरूर रखती हैं, क्योंकि जहां पर छोटे बच्चे होते हैं, वहां पर इस चीज की जूर्त जरूरी पड़ती है, दोस्तों, उस एक ओश्दी का नाम है जैफल, जैसे की आप देख रहे हैं, यह है जैफल, जैफल एक गुनकारी ओश्दी है, दोस्तों, इस से शरीर की अनेक बिमारियों को आप सही कर सकते हैं, दोस्तों, जैफल भी दूसरे मसालों की तरह ही एक मसाला है, इसका परियोग खाने में जरूर किया जाता है, दोस्तों, जैफल में मैगनीशियम होता है, मैगनीज होता है, कॉपर होता है, और इसके अलावा भी विटामिन B1 और B6 होता है जो कि हमारे शरीर के लिए काफी जुरूरी है दोस्तों यह सहित के साथ साथ हमारी तवचा के लिए काफी फाइदे मन होता है जैफल से तवचा के गहरे दाग धबे pigmentation sunburn जैसी तो अच्छे से जुड़ी कई समस्याओं को दूर किया जा सकता है तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि किन-किन बीमारियों में ये कारगर है और कैसे-कैसे आपने इसका सेवन करना है दोस्तों यदि आपका पाचन तंतर बिगड़ा हुआ है यानि आप जो कुछ खाते हैं अच्छे से नहीं पचता आपको दस्त लग जाते हैं या फिर पेड में दर्द हो जाता है तब आपने जैफल का सेवन करना है जैफल को आप हलके गुन-गुने पाने के साथ लें ऐसा करने से दोस्तों आपका पाचन तंतर बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों ये कारगर ओशदी है दोस्तों इसे आप शहद के साथ भी ले सकते हैं इस तरह से आप इसको घिस लीजिए घिस कर आपने इसमें शहद की एक दो बुन डाल ले या फिर आधा जमच भी आप यूज़ कर सकते हैं और यदि आपको शुगर की बिमारी है तब आप इसमें शहद नहीं डाले और इसको गरम पानी के साथ सेवन करें दोस्तों ऐसा करने से आपका पाचन तंतर बिल्कुल सही हो जाएगा आपको पेट के रोग नहीं होंगे पेट में दद हो जाता है आपको वो सही हो जाएगा दोस्तों सर्दी खासी है आपको तब आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं सर्दी खासी में दोस्तों आपने दूद में मिला कर इसका सेवन करना है आपने क्या करना है दूद को उबालने के लिए आपने कैस पर रख देना है और उसमें आपने चुटकी भर जैपल को घिस कर डाल देना है इससे आपका जो खासी जुखाम है वो बिल्कुल सही हो जाएगा इसे दोस्तों आप शहद के साथ भी ले सकते हैं सर्दी और खासी में यदि दोस्तों आपको सीर दर्द रहता है सीर दर्द को सही करना चाहते हैं तो सीर दर्द को सही करने के लिए भी आप इसका इस्सेमाल कर सकते हैं आपने क्या करना है इसको कद्दू कस में घिस कर इसका पाउडर साब बना लेना है इस पाउडर में दोस्तो आप थोड़ा सा पानी मिला कर इसका लेप सब बना ले और सिर पर लगा ले लेप करने से दोस्तो कुछ ही मिंटों में आपका जो सिर का दर्ध है वो बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तो यदि आप सर्दी से बजना चाहते हैं आपको सर्दी जुखाम हो गया है बुखार आजाता है जल्दी जल्दी तब आपने इसका सेवन करना है आप इसका सेवन दूड के साथ करें सर्दी जुखाम बुखार में और दोस्तो यदि आपकी भूग कम है भूग को लिए दूर में इसको डालकर इसका सेवन करना है रात को सोते समय इस से क्या होगा आपकी भूख बिल्कुल सही हो जाएगी। दोस्तो यह दिया आपको दस्त है और यह पेट में दर्ध रहता है तब आपने इसका इस्तेमाल करना है। इसे जल में घिस का सेवन करने से दोस्तों दस्त बिलकुल सही हो जाते हैं, इस दोरान स्वस्त भोजन भी करना जरूरी है, यानि आप बजार का तलब होना ना खाएं, आप अपने घर में सिंपल साधा खाना बना कर वो सेवन करें और जैफल का सेवन करें, दस्त पर रोक दाल कर इसका सेवन करना है आपने, बच्चों के पेट में अकसर दर्द हो जाता है, वो रोते रहते हैं, यानि उनको बोलना भी नहीं आता और वो रोते रहते हैं, तब भी आप बच्चों को जैफल दे सकते हैं, आपने कैसे देना है बच्चों को, या तो आप दूद की बोटल में थोड़ा सा जैफल डाल दे दूद में तब मिला कर दे दे बच्चों को या फिर आप चकले पर इसे घीस कर थोड़ा सा पानी लगा कर इसको इस तरह से घीस लेजिए और घीस कर दोस्तों आपने इसके एक चुटकी बच्चे को चटा देनी हैं ऐसा करने से वो पि पर भी दर्ध है तब भी आप इसे दोस्तों हलके गुनगुने पानी के साथ सेवन कर सकते हैं ऐसा करने से आपके जो घुट्णों में दर्ध है कमर में दर्ध है या बोड़ी पेन है तब वो बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों यह आपको मुहासों की समस्या है यानि दर्ध आ लेना है ऐसा करने से दोस्तों आपके मुहासी बिल्कुल सही हो जाएंगे दोस्तों अक्सर प्रसब के बाद महिलाओं को कमर में दर्ध रहता है तब वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं वो दूद में डालकर इसका सेवन करें इसका पेश्ट बना ले या फिर इस पेश्ट में घिस कर दूद में डालकर इसका सेवन करें दोस्तों यदि आप इस तरह से इसका सेवन करते हैं तो आपको अनेक बिमारियों में रहत मिलेगी जोडों का दर्ध बिल्कुल सही हो जाएगा पेट दर्ध नहीं रहेगा आपको सरदी जुखाम खासी ये सब नही ये फायदा उठाएं तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कोमेंट बॉक्स में लिखकर जुरूब बताना और दोस्तों ये आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज हमारी वीडियो को लाइक और शेर जुरूब करें और सा